वेलकम टू पाथाइस एकेडमी मैं सुरेन सप्रे और आज हम देखने वाले हैं CGPSC मेंस 2020 का एनलिसिस एक देखने वाले है और बेसिकली एक चर्चा होगी कि हमें किस तरह से अच्छा एक उत्तर लिखना चाहिए तो हमने जो पेपर लिया है वो पेपर 4 है और उसका Part 1 है और सब्जेक्ट है Physics सबसे पहले चीज इस वीडियो को शुरू करने से पहले हम देखते हैं कि यह जो वीडियो है हमारा वो किन के लिए बैनिफीशियल है किन के लिए यह उप्योगी वीडियो थाबित होगा तो जैसे कि जिन्हों ने अभी रिसेंटली मेंस जो दिया है जिन लोगों ने तो उनके लिए ये ऐसा उपयोगी थाबित होगा कि यहां से हम देख पैंगे कि किस सरह से हमें आंसर्स को लिखना था और हमें आगे की अपनी रणनीती जो हमरा तीसरा फेस है लास्ट एन मोस्ट इंपोर्टेंट फेस इंटर्व्यू उसके लिए हम अपनी तैयारी कैसे आगे बढ़ाएं उस तैयारी को और दूसरा जिन्होंने प्री दिया प्री देने के बाद रिजल्ट जो आया और रिजल्ट में उस लिस्ट में उनका नाम नहीं था कहने का मतलब क प्री कॉलिफाइड नहीं कर पाए और तुरंट उसके बाद तुरंट नेक्स जो इयर आने वाला साल है उसके लिए वो अपनी तैयारी में जुट गए तो उनके लिए ये बहुत ही उप्योगी साबित होगा कि हमें आने वाले वर्षों में कि किस तरह से हम उसका आंसर लि करते हैं तो उस पर प्री के जितने सेक्शन से वो सारे सेक्शन उस पर कवर हो जाते हैं तो यहां से एक आंसर राइटिंग की भी मतलब आपकी तैयारी होगी तो चलिए शुरू करते हैं फिजिक्स का तो इस सल पहले देखते हैं कि कितने मार्क्स के और कितने कोशन आए है physics के तो देखे 2 marks के आपके यहां से आये है 3 question और 4 marks का 1 question आया है 8 marks का और 1 आया है आपका 15 marks का तो overall 6 question आये और marks हो गया आपका 33 ठीक है तो इससे हम यह समझ पा रहे हैं कि जैसे की paper 3 total overall psc के कितने paper हो गया मेंस के पेसी मेंस के आपके overall 7 paper है 7 में आपका paper number 3 to 7 जो GS का paper है वो paper आपके तीन सेक्शन वो सारे paper आपके तीन सेक्शन में बटे हुए हैं part 1 2 & 3 तो part 1 जो है आपका वो 75 और part 3 जो है 75 marks के और part 2 आपका बनता है 50 marks का तो part 1 में जैसे हम देख रहे हैं तो part 1 में out of 75 हमारे physics ने cover किये है 33 marks कि और remaining जो है वो आपका चले गया biology and chemistry में चले गया ठीक है तो यहां से हम देखते हैं sequence में देखते हैं कि कैसा question आया हुआ है जैसा कि आप देख पा रहे होंगे यहां पे कि question number 1 है वहां पर sequencing की बात नहीं कर रहा हूं है paper में sequencing अलग थी तो देखें यहां question आया है आपका दो marks के लिए दो marks के question में हमें क्या क्या जानकारी देनी है तो basically देखिए जैसे कि मैंने यहां पे तीन points लिखे हैं तो पहला point जो आपका है कि जभी भी हमें एक समांतर किरने चाहिए होती है तो हम उपयोग करते हैं concave mirror का दूसरा जभी हमें किसी वस्तू का आवर्धित रूप देखना होता है magnified image देखनी होती है तो हम यूज करते हैं आपका concave mirror और किसी भी point पे light की जो beam है उसको हमें focus करना है किसी एक particular point पे तो हम use करते हैं आपका concave mirror अब यहां से basically आप इन तीन sections में answer अपने लिख सकते हैं यह तो आया था दो marks के लिए तो दो marks में हमें जैसे कि हमने कहा कि panel beam of light produce करता है तो वहां पे हम example ले सकते हैं torch का और एक example ले सकते हैं आपका गाडियों की जो headlight होती है head lamp of vehicles यह एक हम यहां से ले सकते हैं दो example हो गए यहां अब दो marks का है तो कम से कम जैसे तीन section में बटा है तो कम से कम 5-6 छोटे-छोटे examples हमको उनके applications लिखने हैं अब देखें जैसे second point है किसी भी वस्तु का आवर्धित प्रतिविंब मुझे देखना है तो क्या करना है यूज करते हम उसकी property की concave mirror की property है कि वो बड़ा दिखाता है किसी भी वस्तु गो तो यहां पे हम जैसे देखते हैं तो यह आता है एक example की shaving mirror में use होता है shaving mirror में use होता है और example लेज सकते हैं जैसे makeup वाले जो mirror होते हैं makeup करते हैं makeup artist के पांस देखे होंगे कि उनका जो mirror होता है वो कैसा mirror होता है आपका आउतल दरपन होता है makeup mirror यह example में लिख सकते हैं इस point के अंदर और तीसरा जैसे एक particular point पर हमें beam को focus करना है तो इसका सबसे अच्छा example होता है जो dish antenna होता है dish antenna वाला यह एक example है और यहीं से एक चीज और देख सकते हैं वो है आपका जो doctors का head mirror होता है आप लोगों ने देखा होगा कि doctors जब भी patient को examine करते हैं तो कुछ चीज़े को बारिकी सी देखने के लिए वो अपने सर पे एक mirror का ऐसा कुछ लगाए रहते हैं तो वो जो mirror होता है वो भी आपका आवतर दरपन होता है कौनके मिरर होता है तो यह क्या लिख देंगे doctors head mirror इस तरह से कुछ answer जैसे हम लिखेंगे इस वाले question में इस सल के जो paper था उसमें directly हम लिख देंगे torch में use होता है head lamp में shaving mirror makeup mirror के तोर पे use करते हैं dish antenna के तरह और doctors का head mirror होता है simply यह लिख दिए अब माल लो यही question यही question आपको पूछा जाता है चार marks के लिए तो वहाँ पर हम arrange कर सकते थे किस तरह से कि यह point लेते हैं की to obtain parallel beam of light समांतर की ने पाने के लिए हम इसका इस्तिमाल करते हैं और example के तौर पे यह दोनों लिखते next magnification के लिए use करते हैं तो shaving mirror में और makeup mirror में यह लिख सकते थे और focusing beam of light at a point तो वहाँ से disc antenna और आपका doctor's head mirror क्यों यह जो point है यह property को दर्शाता है कि concave mirror जो होता है concave mirror आपका होता है converging type of mirror होता है अभिसारी प्रकृति का होता है तो कुछ इस तरह से इसको 4 marks में जमा के लिख सकते थे next देखते हैं अब जैसे यह question आया है आपका explain the electric discharge margin gases यह आया है आपका 2 marks के लिए तो simply हमें क्या करना है तीज शब्दों में 30 words में इसे लिखना है तो 30 words में लिखना है तो simple हमें diagram अगिरा नहीं बनाना रहेगा 30 marks में simply हमें क्या करना है इस process को explain कर देना है simple simple तरीके से explain कर देना है कि normal atmospheric pressure पे gas are poor conductor of electricity और यदी हम एक potential difference ऐसा develop कर लेते हैं जैसे कि of order 30 kilo world between electrodes तो क्या होगा एक प्रक्रिया होगी जिसे हम कहते हैं गैसों में विद्धूत विसर्जन ऐसा कुछ हम explain कर सकते हैं और यह चीज मेंशन करना बहुत जरूरी है कि जो pressure होगा वो pressure हमारा इतना होगा at 10 mm of mercury होगा तो यहां से हम इसको explain कर सकते हैं यह जैसे मैंने दिखाया यहां पे यह basically आपका 4 marks to 8 marks तक जाता है यह question तो जैसे यहां हमारे paper में इस साल तो 2 marks के लिए आया है तो basically यह आपका चले जाएगा कितना इतना जो content है वो आपका 4 to 8 marks के लिए तो चलिए next देखते हैं अब simple यहां पे definition पूछा गया है define electric energy and electric power 2 marks के लिए तो दो number के लिए हमें कितना लिखना है electric current का जो definition है वो definition लिख दिए और साथ में इसके एक formula लिख देंगे छोड़ा सा formula कि charge upon time होता है current जो है charge upon time होता है और यहीं पर add कर देंगे इसकी ऐसा unit होती है ampere यह हम वहाँ पर mention कर देंगे और next जैसे इसी का second part है पूछा है electric power विद्धुत शक्ती भी पूछा गया है तो विद्धुत शक्ती हम यहां से देख लेंगे कि electric energy is a dissipation और consumption in a circuit is called electric power मतलब electric energy का जो consumption है किसी भी circuit में उसको हम relate कर देते हैं power से और इसका छोटा सा formula लिख दिए कि P equals to V I होता है यह formula लिख दिए SI मातरग भी लिख सकते हैं कि power का SI मातरग आपका what होता है बस यहां से यह हमारा question दो marks के लिए बनता है suppose in case यह question आपके four marks के लिए आता है four marks के लिए आता है तो इसमें हमें क्या के जनकारी देनी होगी जैसे कि यहां पे हमने बता दिया कि यह जो है electric energy और आपका क्या होता है वो बता दिया उसके बाद current के बारे में बता दिया वहाँ पे formula लिख दिया और electric current कैसे flow होता है negatively charged particles called electrons और उनका direction कैसे होता है opposite to the direction of flow of electron electric current का जो direction of flow होता है वो कैसा होता है opposite to the direction of flow of electrons चलिए next यह और बाकी जो energy के बारे में यहां पे power के बारे में कुछ इस तरह से और हम extra जनकारी दे सकते हैं अगर यह चार number पे पूछा जाता है चलिए next question देखते हैं अगर देखे जैसे कि तीन question अभी हमने देखे यह तीनो question आपके two marks के आया है और यह जो question है यह आपका four marks के लिए एक simple numerical आया है तो यह आपका resistance से आया है combination of resistance से आया है तो इसमें हमें क्या करना है जैसे कि चार marks का है तो यहां पर एक तो diagram आपका बना हुआ है एक और diagram बनाना है तो पहले इस वाले diagram को जैसे हम solve करते हैं तो पहले यह दो resistors को लेंगे suppose इनको naming कर देते हैं यह हो गया R1 यह आपका हो गया R2 और यह आपको R3 बना देते हैं इसे अब देखे तीन यहां पर प्रतिरोध दिये गया है तुल्य प्रतिरोध गयाद कीजिए A और B point के बीच में तो सबसे पहले हम लेते हैं R1 और R2 तो यहां circuit में देखने से हमें पता चल रहा है कि R1 और R2 समानतर क्रम में है तो समानतर क्रम के लिए यदि हम solution देखते हैं तो यह आपका solution है तो solution में यह है parallel connection में है तो parallel connection में कितना दिया है कुछ इस तरह से यह solve होगा और final आपका आएगा वन ओम आएगा यह अब फिर से हमें एक नया circuit बनाना है तो circuit कुछ इस तरह से बनेगा यह हमारा one ohm का एक register बन गया और एक दिया हुआ है five ohm का और एक point दिया है ए और पी के बीच में यहाँ पे देखना है तो यह हमारा क्या हो गया आरपी हो गया जिसकी value कितनी आई है one ohm और यह हमारा हो गया r3 इसकी value कितनी दी गई है यह आपकी पांच ohm अब यहाँ से circuit में नए circuit से हमें यह दिख रहा है कि जो rp और r3 है they are in series connection वो कैसे है श्रेणी क्रम में है तो श्रेणी क्रम का जो solution होता है तो वो कैसा होगा सब्सक्राइब मान के उसको rs चलता हूँ जो तुल यह प्रतिरोध होगा किन के बीच का rp और r3 के बीच का तो यहाँ से मैं 1 प्लस 5 कर दूँगा और यह हो जाएगा मेरा 6 ओंग का हो जाएगा यह हमारा final answer है और कुछ इस तरह से इसको ऐसे box में करके यह हो गया हमारा final answer यहाँ से इसको note कर सकते हैं अब देखे चार marks में पूछा गया था तो हमें इतना सब चीच करना पड़ा है और आपका जो numerical है वो चार नंबर पर ही जनरली देखा गया है कि resistance से चार नंबर का सवाल एक बनता है चलिए next देखते है fifth question अब देखे fifth question में आपको पूछा गया है कि describe the experimental arrangement for the study of photoelectric effect explain the intensity explain the effect of intensity of light on photoelectric current देखे प्रकाश विद्धुत प्रभाव का अध्यन करने के लिए जो experimental जो विरस्ता होती है प्रयोग आत्मक जो आपकी विरस्ता का वन्नन कीजिए और तीवरता के प्रभाव की व्याख्या कीजिए और यह question जो आया है यह question eight marks का eight marks का question है it means आपको लिखना है कितने hundred words में hundred words में था syllabus में दिया गया है कि कितने marks के questions को हमें कितने words में लिखना है तो देखे basically हमें करना क्या है कि यह दो पार्ट में है यह question तो हम मानके चलते हैं कि चारचर दोनों का जो marks distribution है वो चारचर का होगा तो देखे सबसे पहले जो पार्ट पूछा गया है वो किस पे पूछा गया है experimental arrangement के बारे में पूछा गया है तो कुछ इस तरह का diagram मनाएंगे जिसमें आपका एक collector plate होगा और एक आपका receiver plate होगा और sorry यह emitter एक plate होगा और यह आपका क्या करेगा यह collector होगा और इस तरह से एक circuit का यहां पे voltmeter, emitter सब आपको एक circuit में schematic diagram एक बनाना होगा उसके बाद चलिए जो उसके parts से यहां से जो आपको दिख रहा है वो हमें क्या करना है एक-एक करके यहां पे arrange करना है जैसे कि पहला evacuated tube एक मतलब discharge tube लेना है discharge tube में जो consist करेगा एक photosensitive plate होगा जो emitter होगा बेसिकली होता गया है जो sunlight है वो उस plate पे ऐसे आके मतलब उस plate पे emit होगी वहां पे incident होगी और वहां से emitter electrons निकलेंगे ठीक है यह देखिए और next जो है वो एक collector plate होगी metal की एक collector plate होगी वो सारे कहां पे होंगे tube के अंदर यह कुछ ऐसा arrangement है जैसा हमने diagram में देखा तो यह आपकी light यहां पे आके emit हो रही है स्वारी यहां पे incident हो रही है और इस plate से आपका photo sensitive plate है यह photo means light तो यहां से देखिए फिर second जो पार्ट है second जो इसका arrangement का जो टम है वो है आपका photo sensitive plate जैसा कि हमने यहां पे बताया है तो यह कैसे है emitter plate है और यह क्या करता है जितनी sunlight है उसको absorb करता है और क्या करता है electrons emit करता है यह बताएंगे उसके बाद metal plate है तो metal plate कैसा है metal plate हमारा एक collector plate है मतलब जितने electrons यहां से निकलेंगे कहां से photo sensitive plate से basically यह होता है आपका अब देखें यहां पे मेटल प्लेट है मेटल प्लेट क्या प्लेक्शन का काम है उसका पूरे आरेंड्मेंट जितने है सारे पार्ट्स को हमें describe करना है क्योंकि ये question हमारे कितना है art marks का और साथ में बनाना है हमें diagram बनाना है ठीक है अब देखे ये metal plate है metal plate का काम यहाँ पर हमने बता दिया उसके बाद कि एक monochromatic light हमें जरुवत होगी जिसका wavelength कैसा होगा कम होगा और energy कैसी होगी high और frequency frequency भी क्या होगी high frequency wavelength कम रहेगा और energy कैसी होगी high and frequency also high हम इसको यहाँ से समझ सकते है e equals to h new और new क्या होता है आपका hc upon lambda अगर wavelength कम है तो जाहिर सी बात है कि energy ज़्यादा होगी और frequency को भी relate कर सकते है c by lambda और यह आपका हो जाएगा new तो new यह हो गया frequency और यह हो गया आपका wavelength तो दोनों एक दूसरे के inversely है it means wavelength कम होगा तो frequency obvious है कि frequency हमारी बढ़ जाएगी और एक आपका battery source होगा जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं battery एक source होगा आपका और क्या करेगा electrons particle को उनको त्वरन त्वरित करेगा उनको जितने electrons निकले है और एक potential through a potential difference potential difference यहाँ से generate होगा अब यहाँ पे एक voltmeter लगा हुआ है voltmeter क्या करेगा जो potential difference between emitter and the collector plate के बीच में जो photoelectric current flow होने के कारण जो potential difference develop होगा उसको क्या करेगा measure करेगा और जो current है हमारा value of photoelectric current is measured by emitter emitter क्या करेगा जो photoelectric current पैदा हुआ है उसको क्या करेगा measure करेगा ठीक है इतना जानकारी हमें 8 नंबर के सवाल में देना है 7 में यह diagram बनाना है और जैसे कि यहां देख पा रहे होंगे कि यह जो question है हमारा दो part में है second part क्या है explain the effect of intensity of light on photoelectric current intensity of light मतलब तीवरता जो प्रकाश की जो आप्तित किरन की आप्तित प्रकाश की जो तीवरता है उससे current में क्या मतलब changes आएंगे प्रभाव क्या होगा तो देखे intensity of light on a photoelectric current एक ऐसा हमें बनाना है उसके बाद बताना है कि जो number of photon incident per unit time per unit area increase होता है तो क्या होगा आपका जो current है वो automatic current increase होगा दोनों एक दूसरे के क्या होते है directly proportional होते है ठीक है तो यहां से इस चीज को add करना है तो यह आपका बनता है यहां से आठ नंबर का सवाल यदि अगर यह सवाल जो है यह सवाल आपका सिप पहला वाला portion पूछा रहता तो यह portion आपका बनता चार marks का और वहाँ पे simply आपको यह arrangement दिखाना होता और अलग से जैसे यह part को पूछता तो यहां पर basically इस part को अकेले नहीं पूछता साथ में और भी effects है आप देखेंगे जैसे कि photoelectric current के और भी चीजों में जैसे maximum kinetic energy पे या threshold kinetic energy बोल दे उस पे क्या effect होता है यह भी एक question बनता है तो यह भी हम वहां से prepare कर सकते है तो next देखते हैं कि अब यह question जो आया है solar cell के बारे में basically इसमें आप देख पा रहे होंगे कि आपको पूछा है चार part में पूछा गया है सबसे पहले तो पूछा है कि what is a solar cell ठीक है next इसने पूछा है कि describe the construction and working of pn junction solar cell pn junction solar cell का पूरा construction and working पूछा है और write the name of material used to prepare solar cell solar cell बनाने के लिए जो material इस्टिमाल किया जाता है उसका नाम लिखे simple है और what are the uses of solar cell अब basically आप देख पा रहे होंगे यह जो question है असल में बनना चाहिए 8 से 10 marks का लेकिन 10 marks का part 1 से तो आता नहीं है सवाल जो 10 marks का है वो part 2 से आता है आपका तो यह पंदरा नमबर अच नमबर अगा सवाल था यह बन गया आपका 15 marks का तो यहां से देखे सबसे पहले तो हमें solar cell की definition लिखनी है चारों पार्ट को हमें solve करना है तो मेदर जो portion है वो आपका part 2 है almost आपका 60% यहां से marks जो है इस पे रहेगा 60% mark आपका construction and working पे रहेगा तो हमें कुछ उस तरह से 15 नमबर के सवाल को describe करना है 175 words में रहता है 175 words में हमें describe करना होता है जो 15 नमबर का सवाल होता है अब देखें solar cell के बारे में जो उसकी definition है कि यह क्या है basically एक PN junction होता है जिसमें जब क्या होता है EMF produce करता है कब जब solar radiation उसके उपर fall होता है ठीक है अब construction and working में हमें सबसे पहले construction and working में जैसे मैंने यह लेग दिया है एक ही slide में नहीं आपाया तो आपको एक यह diagram भी बनाना होगा अब 15 marks में पूछा है तो 8 में भी पूछता तो भी आपको diagram बनाना होता लेकिन यहाँ पे 2 diagram जैसे देख पा रहे होंगे explain करता हूँ वो कैसे होगा सबसे पहले तो आपको यह diagram बनाना है इस diagram को उसके बाद उसकी जो working है वो पूरा लिखना है कि generation of EMF by a solar cell कब होता है जब light fall होती है और basically वहाँ पे 3 processes होते है एक तो होता है generation separation and collection अब generation क्या जैसी light आपकी fall होती है तो hole और electron के जो pairs है वो क्या होते हैं आपके generate होते हैं और कैसा होता है यह यहाँ पे थोड़ा सा mistake है यह कुछ ऐसा है H new जैसा हमने वहाँ पे देखा था E equals to H new ऐसा वाला और यह basically क्या होता है यह band gap energy है क्या है यह band gap energy यह condition होती है कब generation होगा electrons और hole का जब यह condition fulfill होगी यह वाली condition जब fulfill होगी और junction के समीप में होगी याने की junction के जस्ट पास में जब यह condition develop होगी तब generation होगा electron और hole के pair का अब देखें separation second stage हमारा क्या है separation the separation of electrons and hole due to क्या electric field के कारण जो depletion layer में depletion layer आप यहां से समझ पाएंगे यह है हमारा depletion region और depletion layer की यहां पर क्या हो रहा है यहां पर आपका कि कहा गया यह आपका कि डिपलीशन रीजन में separation of electron or hole electron एक तरफ होता है और आपका hole दोनों का separation होता है अब यह end क्या चले जाता है है एंसाइड में electron चले जाता है और P side में आपका P side में आपका hole चले जाता है यही है basic process of separation का यह आपका condition है अब next जो है वह आपका क्या है collection अब electrons का collection तो n side are collected by the जो electron जो n side में develop हो रहे हैं वो सब कहां चले जाते से P side में और back side में collect हो जाते हैं और यह front side में जो electrons है n के front side में वो collect हो जाएंगे और यहां से P side का जो back contact है वहाँ पे collected हो जाएंगे तो यह पूरा phenomenon यह working और construction हो गया और साथ में हो गया आपका diagram जो आपका almost 60% portion of is question का 60% है next देखें तूसरा question क्या पूछ तीसरा पार्ट जो है इसका write the name of the material used to prepare solar cell अब देखें direct यहां पर हम लिख सकते थे the material used to prepare is silicon है ना solar cell को बनाने के लिए जो जिस वस्तू का उपयोग किया जाता है वो तो आपका basically होता है silicon लेकिन उसके साथ में कुछ यह extra चीजे add कर दे तो आपके answer में और थोड़ी सी जाना जाएगी और आपको कुछ marks extra मिलेंगे compared to other जो directly आपका लिख देंगे कि material used to prepare solar cell is silicon अब देखे silicon क्यों use किया जाता है highly efficiency होती है high efficiency compared to other semiconductors जैसे कि आपका germanium हो गया ठीक है और cost भी low पड़ता है और third जो है आपका long life spend मतलब उसके life जो है वो ज्यादा रहेगी as compared to other materials ठीक यहां से आप यह team part complete हो गया और fourth में आप लिख सकते है uses of solar cell uses of solar cell यह हमारा fourth part है question का तो वहाँ पर आपका दिया हुआ है कि solar cell are used to use in power electronic devices जैसे कि आपका satellite space vehicles इन में use करते हैं और power supply calculator बहुत सारे calculators आपके solar cell in build होते हैं तो यह आप लिख सकते हैं अब इसके सांसाथ अगर इतना content हम लिखते हैं जैसे कि हमने है discuss कि 15 marks का जो आपका question है वह 175 words में जाएगा तो 175 words में नहीं हो सकता तो इसलिए addition में यह graph लिखेंगे यह आपका solar cell का एक graph है और देख पाएंगे कि यह जो बन रहा है यह आपका fourth quadrant में बन रहा है क्यों fourth quadrant में बन रहा है एक vi characteristics of a solar cell यह characteristic diagram है इसको mention कर देंगे और साथ में हम लिख सकते हैं यह कहां पर add करना होगा यह यहीं पर हमें इसी के साथ add करना होगा फिर यह third part और फिर यह fourth part और साथ में और क्या add करना है वो भी बताता हो यह देखें यहां से देखें यह यह जो बनता है वो हमारा कहां बनता है fourth quadrant में क्यों बनता है फोर्थ कॉर्ड ने क्योंकि solar cell current drawn नहीं करता है current तो वो देता है जब उसको क्या होता है load से connect करते है तो वो current generate करता है देता है load को जैसे suppose कोई bulb जला रहे है solar cell में जैसे यहाँ पर ये यह एक resistance है suppose यह bulb बानके चलते हैं तो यह जब glow करेगा तो यह current हमने I-L current हमने दिया तो कैसा हुआ यह load current है I-L means load current तो यह आपका glow करने लगेगा मतलब हमने क्या दिया उसको current दिया ना कि current हमने क्या किया लिया ठीक है यहाँ तक समझते है अब इस पर कुछ addition भी हम कर सकते हैं कैसे addition कर सकते 15 marks का question है 175 words में sufficient नहीं है basically यह question 8 से 10 का बनता है लेकिन इस पार्ट पर तो 10 का सवाली नहीं बनता है तो एक चीज़ और add कर सकते हैं fill factor of a solar cell fill factor basically यह होता है आपका fill factor जो होता है आपका efficiency होता है solar cell का efficiency होता है तो इसका जो formula है वो एक formula लिख देंगे कि हमने दिया गया मतलब output power output ले रहे है power के form में electrical power के form में output power ले रहे हैं और input power हम दे रहे हैं यहाँ पे vi के form में और vi हमारा कैसा होगा open circuit voltage into short circuit current के form में दे रहे हैं यह हमारा क्या है input power है यह हमारा input है input power है यह एक efficiency हम वहाँ दर्शा सकते हैं और साथ में यह लिख सकते हैं कि एक आदर से solar cell के लिए for an ideal solar cell the field factor should be always smaller than एक से कम होता है हमेशा smaller than one होता है और इसके range होती है range यहाँ से हम लिख देंगे कि range इसका होता है 0.7 से 0.8 तक का इसका range होता है इतना यहाँ पे हमारा जो analysis था यह conclude होता है कि हमें basically कैसे enhance करें कुछ चीजों को कैसे add करें और जो जितने marks कोशन बन रहा है तो वो fulfill होना चाहिए criteria अब the most important part of this video ठीक है इस video में आप देख पाएंगे कि हमारे द्वारा जो चलाए गई path IS Academy के द्वारा जो test series चलाए गई थी उससे कितने questions correlate होते हैं जो हमारे PhD में आये हैं इस साल के आप देख सकते हैं यहाँ से एक comparative है यह कि कितने questions यह आपका original paper से है path IS Academy के आपके test series से directly the questions are taken from the directly समझ लिए कि questions जो है as it is वहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे अब देखे आउतल दरपन वाला question आया है यह कितने marks में आया है यह आपको question देखने को मिलेगा और साथ में जो एक और question है two marks के लिए यह भी आपको directly वहाँ देखने को मिलेगा path की test series में और same आपका यहाँ पे जो photo electric effect वाला है वो भी एक question आया है तो overall अगर हम देखते हैं यहाँ से तो question आपको देखने के मिलेंगे किसके two marks के two marks के आपके दो question देखने को मिलेंगे solar cell वाला भी question directly हमारे अलग अलग तरह से पूछे गया है test series में आप देख सकते हैं और यहाँ से जैसे हम देखे two marks के दो question आपके directly from the test series है और एक आपका आया है eight number का यह question आप देखे होंगे eight number का आया है eight marks का तो यह कितना हो गया four eight marks का a question और आपका fifteen marks का a question तो यहाँ से यह almost आपका होता है 27 marks का means 33 में out of 27 तो कहना मैं यह चाह रहा हूं कि test series जो है कि कितना important होता है किसी भी exam के लिए तो देख सकते हैं यहां से and thank you very much और आने वाले videos को भी आप continue follow करें आने वाले जितने subject है mains के वो सारे different teachers subject experts के द्वारा वो आपको आने वाले videos में वो बताए जाएंगे thank you very much हुआ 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 हुआ